समंदर तले दफ्न एक रहस्य इतिहास के बन्नों में दर्ज एक ऐसी दुखत घटना जिसने संपूर्ण विश्व को हिला कर रख दिया ये घटना उस जहाज की है जिसे सदी का सबसे विशाल और कभी न डूबने वाला जहाज कहा जाता था इसका नाम है RMS Titanic दोस्तों Titanic की कहानी शुरू होती है 19 वी शताबदी की शुरुआत से उस समय जर्मन और ब्रिटिश में होड मची थी बड़े बड़े जहाज का निर्मान करने की इसलिए ब्रिटेन सरकार ने एक ऐसा जहाज बनाने का फैसला लिया जिसकी सजावट और कद एक आलीशान महल से भी बड़ा हो जो इस सदी का सबसे बड़ा जहाज कहलाए इसलिए ब्रिटेन सरकार ने वाइट स्टार लाइन कंपनी को जहाज बनाने के लिए करोडो डॉलर का लोन दिया इसके बाद 31 मार्च 1909 में नॉर्थ आईरलेंड के बेलफास्ट में शुरू हुआ टाइटैनिक का निर्मान लगभग 15,000 इंजिनियर और कारीगरों ने 3 साल कड़ी मेहनत करके पानी में चलता एक भव्य और आलीशान जहाज तयार किया इस जहाज को 16 अलग-अलग कंपार्टमेंट्स में बनाया गया था जो पूरी तरह से वाटर टाइट थे इसकी इसी खूबी के कारण ही इसे अंसीकेबल जहाज कहा जाता था 2 अप्रेल 1912 को टाइटैनिक बन कर तयार हो चुका था इस जहाज की भव्यता का एहसास जितना बाहर से होता था अंदर जाकर वो दुगना हो जाता था वाइट स्टार लाइन ने जब यूरोप और अमेरिका के बीच टाइटैनिक की सेवाओं का एलान किया तो लोग इसकी पहली यात्रा को लेकर रुमान चित हो उठे 10 अप्रेल 1912 को टाइटैनिक 920 यात्रियों के साथ इंगलेंड की साथ हैंटन से न्यू यूर्क की तरफ निकल पड़ा कहा जाता है कि जिस समय टाइटैनिक अपनी पहली यात्रा के लिए तयार था तब इसे देखने के लिए एक लाख से अधिक लोग बंदरगाह पर आये थे साथ हैंटन से निकल कर टाइटैनिक 42 किलोमीटर प्रति घंटे की रफतार से शाम को शेबर्ग फ्रांस पहुचा और यहां से 274 यात्रियों को लेकर टाइटैनिक कुईन्स टाउन आयरलेंड पहुचा और यहां से भी 123 यात्रियों को लेकर टाइटानिक अपने अंतिम सफर न्यू योर्क के लिए रवाना हुआ टाइटानिक जब आयरलेंड से निकला तब टाइटानिक को उसके रास्ते पर आइसबर्ग मौजूद होने की पहली चेतावनी मिली लेकिन जहाज के कपतान एडवर्ड जॉन स्मित ने इस चेतावनी पर कुछ खास ध्यान नहीं दिया और जहाज की रफतार कम नहीं की जो कि अपनी फुल स्पीड में समुद्र को चीरता हुआ आगे बढ़ रहा था रात होते होते कपतान एडवर्ड स्मित को लगभग छे चेतावनी वाले संदेश अन्य जहाजों द्वारा दिये जा चुके थे लेकिन कैप्टन स्मित ना ही जहाज की रफतार कम करना चाहते थे और ना ही इन चेतावनी को गंभीरता से लेने वाले थे क्योंकि कैप्टन स्मित अपने आखरी रेटायर्मेंट और टाइटैनिक की प्रतिष्ठा में एक और रिकॉर्ड जोड़ना चाहते थे वे टाइटैनिक को विशाल जहाज होने के साथ इस सदी का सबसे तेज जहाज होने का दरजा भी दिलवाना चाहते थे 14 अप्रेल की उस अंधेरी रात को कैप्टन स्मित ने सुरक्षा बरतने के लिए जहाज के दो क्र्यू मेंबर्स फ्रेडरिक फ्लीट और रेगनाल ली को जहाज के उपर निगरानी के लिए तैनात किया ताकि वो किसी भी खत्रे की जानकारी तुरंट कैप्टन को दे सके उस रात समंदर एकदम शांत था आसमान में चांद नहीं था इसलिए उन्हें सर्फ तारों की हलकी रोशनी ही मिल रही थी तभी अचानक 11.49 मिनिट पर निगरानी पर तैनात फ्रेडरिक फ्लेट ने जहाज के ठीक सामने एक काला सा पहाड देखा उन्हें बर्फ की चटान नहीं दिखी ये देख फ्रेडरिक तुरंट समझ गया कि टाइटानिक के सामने एक विशाल आइसबर्ग है फ्रेडरिक फ सुनते ही सारे अफसर जहाज को मोडने की कोशिश करने लगे अचानक हुए डिसिजन से कैप्टन ने टाइटानिक को उस बड़े आइसबर्ग से दूर ले जाने की सारी कोशिशें की लेकिन अफसोस 11.40 मिनिट पर जहाज के राइट साइड का निचला हिस्सा उस बड़े आइसबर्ग से टकरा गया टकराओ इतना जोरदार था कि इसने थर्ड क्लास में रहने वाले यात्रियों को एक बड़ा जटका दे दिया था यात्रियों को पता उस वक्त लगा जब टाइटानिक को एक जगह पर रोग दिया गया और इंजन बन कर दिये गए जैसे ही ये ख आपस में जुड़ी प्लेट सरग गई और पानी तेजी से अंदर आने लगा वही जब जब जहाज के निचले हिस्से में पानी भरना शुरू हुआ तो थर्ड क्लास में रहने वाले सभी यात्रि ऊपर की और भागने लगे इस घटना से चिंतित होकर टाइटैनिक के डिजाइनर थॉमस एंड्रियूज ने कैप्टन को बताया कि जहाज के पांच कमपार्टमेंट में पानी भर जुका है और कुछ ही समय में पानी डेक के उपर से बहते हुए एक-एक करके सारी कमपार्टमेंट में भर जाएगा इसके बाद सभी लाइफ बोर्ड को बाहर निकाला जाने लगा लेकिन उस समय टाइटैनिक पर केवल 20 ही लाइफ बोर्ड मौजूद थी जिसकी कैपेसिटी लगभग 65 यात्रियों की थी लेकिन अफरा तफरी और खबराहट में लाइफ बोर्ड में केवल 28 से 30 यात्रियों को ही चड़ाया गया इस बात पर सवाल भी उठे कि कैप्टन होने के नाते स्मित को इस बात की जानकारी थी कि जहाज में कितने यात्री हैं और कितनी लाइफ बोर्ड हैं फिर भी कई नावों को बगेर पूरी तरह भरे जाने दिया गया और इसी वजह लोग डूबने से नहीं बलकि 2 डिग्री सेल्सियस के ठंडे पानी में जमने के कारण मारे गये थे टाइटाइनिक के डूबने के दो घंटे बाद करीब 710 लोगों को बचा लिया गया था और उसमें इस्तिमाल किये गए माटेरियल को घटिया बता कर उसे इसका जिमेदार साबित करती थी लेकिन 2010 में शुरू किये गए एक प्रोजेक्ट के तहट टाइटाइनिक के डूबने की असली वजह जानने के लिए शोध करताओं की एक टीम ने लाखो डॉलर के आधुनिक रोबोट्स और हाई डेफिनेशन वाले कैमेरों की मदद से नौर्थ अटलांटिक ओशियन में रडार तकनिक से स्कैन करके 15 किलोमीटर के क्शेत्र का एक मैप बना कर टाइटैनिक के हर छोटे बड़े टुकडो की एक लाख पचास हजार फोटोज और वीडियो एखटा करके टाइटैनिक के मलबे के हर छोटे बड़े टुकडो का अध्यायन किया और लगभग दो साल की कड़ी मेहनत के बाद सन 2012 में इस टीम ने टाइटैनिक को वर्चुली तयार करके इसके डूबने की असली वजह को जानने का प्रयास किया टाइटैनिक के डिजाइन और उसको बनाने में इस्तिमाल माटेरियल पर कई तरह के एक्सपिरिमेंट करने के बाद टीम ने पाया कि टाइटैनिक के डिजाइन में कहीं कोई कमी नहीं थी और ना ही उसमें इस्तिमाल किया गया माटेरियल घटिया क्वालिटी का था दरसल इस टीम के मताबिक रिसर्च में पाया गया कि टाइटानिक के डूबने का मुख्य कारण उसकी तेज रफतार थी क्योंकि तेज रफतार से जब आइसबर्ग टकराया तो उससे हजारों टन का दबाओ जहाज के निचले हिस्से पर पड़ा और इससे दबाओ वाली जगह पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई और फिर जहाज के पांच कंपार्टमेंट में पानी भर जाने से जहाज आगे से डूब गया आज टाइटैनिक का मलबा कैनिडा न्यू फाउंड लेंड से करीब 600 किलो मीटर दूर 4 किलो मीटर नीचे गहराई में पड़ा हुआ है जिसकी तलाश एक अरसे से होती रही है लेकिन कामिया भी 1985 में मिली उसके बाद से अभी तक 700 से भी ज्यादा तैराक इस एतिहासिक मलबे के पास जा चुके है हालाकि 100 साल पूरे होने से इसे पानी के नीचे की धरोहर में शामिल कर लिया गया है जिसके बाद टाइटैनिक के मलबे का संरक्षन अब संयुक्त राष्ट्र की सांस्कृतिक एज करती है ताकि इसके मलबे को गैर वैज्यानिक और अनैतिक खोजों से बचाया जा सके खेर अभी तो 100 साल ही हुए है हो सकता है आने वाली सदियों में समंदर से टाइटैनिक के ये निशान भी खत्म हो जाए लेकिन कोई भी आइसबर्ग उस टाइटैनिक को नहीं डुबो स जो करोड़ों अरबो दिलों में तैर रहा है तो दोस्तों आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें